Hello guys, welcome to SONY ONLINE CLASSES। आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि जीवन साथी चुनने का क्या-क्या तरीका है, यानी कि जीवन साथी की संख्या के आधार पे विवाह के कितने स्वरूप पाए जाते हैं। विवाह क्या है? विवाह संस्कृति के द्वारा स्वीकृत एक संस्था होती है, एक ऑर्गेनाइजेशन होता है, एक इंस्टीट्यूशन होता है। आप सभी सोसाइटी में देखेंगे, सभी सोसाइटी में विवाह क्या है, मैरिज क्या है पाया जाता है। एंड सभी में विवाह करने का जो रूल्स रेगुलेशन होता है वो डिफरेंट डिफरेंट होता है, जिसके फलस्वरूप विभिन्न समाजों में विवाह के अनेक स्वरूप या प्रकार पाए जाते हैं। मीन्स उसके डिफरेंट टाइप्स ऑफ मैरिज पाए जाते हैं। एंड प्रत्येक का जो सोसाइटी है विवाह रूपी नियम या निर्धारित करता है कि कौन सा व्यक्ति किस व्यक्ति से विवाह करेगा और किसके साथ नहीं करेगा, और उस, उसे किसके साथ करना चाहिए, किसके साथ नहीं करना चाहिए, कितने व्यक्तियों के साथ करना चाहिए, कितने व्यक्तियों के साथ नहीं करना चाहिए। इस तरह से हर समाज में, सारे सोसाइटी में विवाह करने के लिए अलग-अलग रूल्स रेगुलेशन पाए जाते हैं, उनमें अलग-अलग स्वरूपों को जन्म देते हैं। एंड, uh, इसी पे आज हम इसी टॉपिक पे डिस्कस करेंगे कि जितनी भी सोसाइटीज़ है, जो डिफरेंट डिफरेंट सोसाइटी पाई जाती है, तो विवाह करने के भी उनमें जो टाइप्स है तो वो डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। यहाँ मैंने कुछ, अ, चार्ट बना के रखा है कि जीवन साथी के संख्या के आधार पे विवाह थ्री टाइप्स के होते हैं। पहले एकल विवाह, बहुविवाह और समूह विवाह। एकल विवाह तो इसके अंडर में भी दो तरह के विवाह होते हैं, एक है सामान्य एकल विवाह एंड दूसरा है पुनर् एकल विवाह। नेक्स्ट है बहु विवाह, इसमें भी टू टाइप्स हो गए, बहुपत्नी विवाह एंड बहुपति विवाह। बहुपत्नी विवाह इसमें भी थ्री टाइप्स होते हैं, जैसे बहुपत्नी विवाह, साली विवाह और सामान्य बहुपत्नी विवाह। नेक्स्ट है बहुपति विवाह, तो इसमें भातृ बहुपति विवाह होता है, अभातृ बहुपति विवाह होता है एंड थर्ड हो गया समूह विवाह। तो ये जीवन साथी की संख्या के आधार पर विवाह करने के टाइप्स हो गए, स्वरूप हो गए। फर्स्ट जो पॉइंट है एकल विवाह। एकल सुनने से लग रहा है यानी कि एक लड़का और एक लड़की जब विवाह करते हैं तो उसे हम एकल विवाह कहते हैं। विवाह का यह स्वरूप भारत की अनेक जनजातियों में पाया जाता है। जैसे एग्जाम्पल हम ले लेंगे खासी, संथाल, कादर हो इत्यादि। ये सभी टाइप्स में हमें एकल विवाह देखने को मिलता है। नेक्स्ट जो मैरिज है यानी बहु विवाह, या दो तरह का होता है, एक बहुपत्नी विवाह होता है और दूसरा बहुपति विवाह। तो बहुपत्नी विवाह, इसमें एक पति और एक से अधिक उनमें पत्नियां होती हैं, तो वो एग्जाम्पल हो जाएंगे जैसे नागा, गोंड, बैगा, टोडा, उरांव, मुंडा इत्यादि ट्राइब्स में बहुपत्नी विवाह देखने को हमें मिलता है। नेक्स्ट जो है बहुपति विवाह, इसमें एक पत्नी होती है और एक से अधिक पति उनके पाए जाते हैं। तो बहुपत्नी विवाह में होंगे नागा, गोंड, बैगा, टोडा, उरा, मुंडा, इस तरह से बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जो बहुपत्नी विवाह करते हैं। भारत के अनेक जनजातियों में ये विवाह पाया जाता है। यह उन समाजों की विशेषता होती है जो कृषि पर आधारित होते हैं। हिंदू सामंती समाज में भी बहुपत्नी विवाह का प्रचलन पाया जाता है। नेक्स्ट है जो एग्जाम्पल था बहुपति विवाह का, मीन्स एक पत्नी होगी और उसके दो या तीन या एक से अधिक पति जो पाए जाते हैं उसे बहुपत्नी विवाह कहा जाता है। विवाह का ऐसा स्वरूप अगर देखना है तो ये पितृवंशी समाज में पाया जाता है, परंतु नायर समाज केवल एक अपवाद है क्योंकि यह मातृवंशी समाज है या केवल आखेटक और खाद्य संग्राहक जनजातियों के कैटेगरी में आती है। मीन्स की हंटिंग करती और फूड गैदरिंग करने का काम करती है। तो इसमें कौन कौन से ट्राइब्स हो गए? टोडा जो कि नीलगिरी में पाए जाते हैं, नायर केरल के मालाबार क्षेत्र में आपको देखने को मिलेंगे, कगारो जनजाति, ये सारे एग्जाम्पल्स हो गए बहुपति विवाह के जो बहुपति विवाह करते हैं। बहुपति विवाह का ये टू टाइप्स था, भातृ बहुपति विवाह और अभातृ बहुपति विवाह। तो भातृ मीन्स क्या होता है? भाई, और अभातृ इसमें भाई नहीं होते हस्बैंड। तो भातृ बहुपति विवाह यानी इसमें सभी जो भी हस्बैंड रहेंगे उस लड़की के या उस औरत के, तो सभी भाई क्या होंगे, आपस में भाई होंगे जितने भी पति हैं। एंड इसका एग्जाम्पल हो जाएगा टोडा खासी ट्राइब जो है, ये इनमें आपको हमेशा भातृ बहुपति विवाह देखने को मिलेगा। मीन्स कि एक लड़की है और लड़की के जितने भी हस्बैंड हुए आपस में सब क्या रहे, एक दूसरे के भाई, इसलिए भातृ बहुपति विवाह कहा जाता है। एंड दूसरा अभातृ बहुपति विवाह, इसमें विभिन्न पति आपस में भाई नहीं होते हैं। केरल के नायर सोसाइटी में जब एक स्त्री का जब मैरिज होता है तो उसमें जितने भी पति होते हैं वो एक दूसरे को नहीं जानते हैं, कोई रिलेशन उनका आपस में नहीं होता है, कोई संबंध नहीं पाया जाता है। एंड थर्ड जो है समूह विवाह, इसमें एक से अधिक पति और एक से अधिक पत्नियाँ होती है और सभी का एक दूसरे के साथ यौन संबंध स्वीकृत होता है। तो डॉक्टर मजुमदार क्या कहते हैं? उन्होंने कहा है कि विवाह के स्वरूप को बहुपति पत्नी विवाह की संज्ञा दी है या बहुपति एवं बहुपत्नी विवाह का मिलित समूह है। इसका एग्जाम्पल अगर आपको देखना है तो आप टोडा एंड खासी ट्राइब्स में आप देख सकते हैं। जनजातीय समाज में विवाह विच्छेद, तलाक या आम सहमति के फलस्वरूप विवाह के अन्य स्वरूप भी पाए जाते हैं। जैसे देवर विवाह है, साली विवाह है, विधवा या विधुर विवाह है, तलाक के बाद पुनर्विवाह, ये सारे एग्जाम्पल्स है जो ये सभी आपको मैरिज इंडिया में आपको देखने को मिलेगा। तो ये देवर विवाह क्या है? मृत पति के पत्नी उसके छोटे भाई के साथ विवाह कर लेते हैं तो उसे हम देवर विवाह कहते हैं। मीन्स कि एक स्त्री का जब पति का डेथ हो जाता है तो उस पति के छोटे भाई यानी जो रिश्ते में देवर लगता है उसके साथ जब उस स्त्री की विवाह करा दी जाती है तो उस विवाह को हम देवा विवाह कहते हैं। एंड किस किस सोसाइटी में आपको देखने को मिलेगा इस तरह से? तो मुंडा, उरांव, संथाल, गोंड इस तरह से बहुत सारे ट्राइब्स हैं जिसमें देवा विवाह देखने को मिलता है। साली विवाह ये बिल्कुल देवा विवाह की तरह ही होता है। साली विवाह में क्या होता है, जब एक पुरुष की वाइफ मर जाती है तो उसकी बहन से यानी अपनी साली फॉर मैरिज कर लेता है तो उसे मैरिज को साली विवाह कहा जाता है। यानी पति का अपने मृत पत्नी की छोटी बहन के साथ जो विवाह होता है उसे साली विवाह कहा जाता है। इसका एग्जाम्पल्स हम ले सकते हैं। हो, मुंडा, भील, गोंड, इस से बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जिसमें साली विवाह देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्या है? विधवा। विधवा या विधुर विवाह। विधवा यानी कि जिसके पति मर जाए वो विवाह करती है। एंड दूसरा विधुर यानी कि जिसकी वाइफ मर जाए तो उसे विधुर विवाह कहते हैं। नेक्स्ट है तलाक के बाद पुनर्विवाह, यानी कि तलाक लेने के बाद अगर आप किसी से विवाह करते हैं तो उसे बोलते हैं तलाक के बाद जो हो गया विवाह, पुनर्विवाह। इस तरह से गाइस इस वीडियो में हम देखें कि जीवन साथी चुनने के कितने स्वरूप या टाइप्स पाए जाते हैं। फिर मिलते हैं नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ। जय हिंद।